एक बार पार्वती जी ने भगवान शिवशंकर से पूछा, ऐसा कौन सा श्रेष्ट तथा सरव रत पूजन है, जिससे मत्ति लोग के प्राणी आपकी कृपा सहजी प्राप्त कर लेते हैं। उत्तर में शिवशी ने पार्वती जी को शिवरात्री की वरत का विधान बताकर शिकारी की कथा सुनाई। कथा कुछ इस प्रकार से है, एक क्राओं में एक शिकारी रहता था। परश्वों की हत्या करके वह अपने कुटम को पालता था। वह एक साउका का अरेणी था। ले ध्यानमद्न होकर श्रिव संबन्दी धार्निक बातें सुनदाया। चतूरदसी को उसने शिवरात्री रत की कथा भी सुने। संद्या होते ही साउकारी उसे अपने पास बुलाया और रिम चुकाने की विशे में बात की। शिकारी अध्या दिन सारा रिम लोटा देने का व भूख प्यास से वाकुल हो गया। शिकार करने के लिए वह एक ताला की किनारे बैल की रक्ष पर पढ़ाव बना लिया। बेल रक्ष के नीची शिवलिंग था जो बिल पत्रों से ढका हुआ था। शिकारी को उसका पता न पर। पढ़ाव बनाते समय उसने तहनिया तोड वह सईयोग से शिवलिंग पर गेटी गई। इस प्रकार दिन बर भूके प्ला से शिकारी का रत्री हो गया और शिवलिंग पर बेल पत्र भी चड़ गया। एक पहर रात्री बीच जाने पर एक गर्भीनी म्रगी ताला पर पानी पीने आई। शिकारी में धनुष तीर को जम देकर शिक्री ही तुमारे समक्ष वस्तुत हो जाऊंगी। तब मार लेना। शिकारी ने पतंचा घीली कर दी। आम्रगी जमी जाड़ियों ने लुट हो गई। कुछी देर बाद एक और म्रगी उधर से निकली। शिकारी की प्रसनता रा ठिकाना नह रहा। समीप आने पर उसमें धनुष पदान चड़ाया। तब उसे देख म्रगी ने विनवर्था पुर्वक निवेदन किया। ये पात थी। मैं थोड़ी देर पहले वीतु से निवर्थ हुई हूँ। कामातु विरैनी हूँ। अपने पी की खोश में भटक रही ही हूँ। मैं अपन पहल भी बीठ रहा था। तभी एक अन्य म्रगी अपने बच्चों के साथ उधर से निकली। शिकारी के लिए स्वर्णी मॉसर था। उसने धंश पतीच रहाने में देन लगाई। वतीच छोड़ने ही वाला था कि म्रगी बोली। मैं बच्चों को इनकी पिता की हवाले कर की लोटाऊंगी। इस समय मुझे मत मारो। शिकारी हैसा और बोला सामने आए शिकार को छोड़ दिय। मैं ऐसा मुर्ख नहीं है। इससे पहले मैं दो बाए अपना शिकार खो चुका हूँ। मैं बच्चे भूख प्यासे तरफ रही है। उत्तर में म्रगी ने फिर कहा। जैसे तुम्हें अपनी बच्चे की मुंता सता रही है ठिक वैसे ही मुझे भी। इसलिए सिर्फ बच्चे की नाम पर मैं थोई देल के लिए जीवनदान मांग रही हूँ। है पार्धी मेरा विश्वास कर मैं इन्हीं उनकी पिता के पास शोड़कर तुरफ लोटने की प जया आगे। उसने इस म्रगी को भी जाने दिया। शिकारी की अभाव में बेम रक्ष पर बैठा शिकारी बेल पतर तोड़ तोड़ की नीचे फैकता जा रहा था। पर फर्ट में कोही थी कि एक हस्ट पुष म्रग उसी रास्ते पर आया। शिकारी ने सोचा कि इसका शिक जार अवस्ट ही करेगा। शिकारी की तनी पतंचा देखकर मिर्ग विनित्स्वमी बोला। ये पार्धी भाई यदि तुमने मुझसे पुरू आने वाली तीन म्रगियों तथा छोटे-छोटे बच्चों को मार डाला है तो मुझे रूमार्ण में देर न कर। ताकि मुझे उनकी वियोग में एक शंडी दुख यह सहना पड़े। मैंने मुम्रग्यों का पती हूँ। यदि तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे रूम कुष्ण का जीवन दान देने की कृपा करो। मैं उनसे मिलकर तुम्हारे समक्ष उपस्तित हो जाओंगा। मैं की बात सुनकर श्रिकारिक के सामने पूरी राद का घटना चकर घुन गया। उसने सारी कथा मुझे को सुना दी। तब मैं ने कहा मेरी तीनों पत्निया जिस प्रकार पतिग्याबध होकर गई हैं मेरी मत्ति से अपने दहम का पालन नहीं कर पाएंगी। अपर जैसे त जाने दू। मैं उन सब के साथ तुमारे सामने श्रिक ही पस्तित हो जाऊंगा। उप्वास राप्त्री जागें तदा श्रिवलिंग पर बिलपतर चड़ने से श्रिकारी का हिंसक्र ख्रदय निर्मल हो गया। उसने भग्वास शक्ति का वास हो गया। धनिर्चला बान उ नुकंपा से उसका हिंसक्र ख्रदय करनिक भावों से भर गया। वह अपने अतीत की कर्म को याद करके परश्यताव की ज्वाला में जलने लगा। थोड़ी देर बाद वन्यक से परिवा शिकारी के समक्ष अपस्तित हो गया। ताकि वह उनका शिकाय कर सके। किन्तु अम्यक प्रेम भावना को देखकर शिकारी को बड़िक लानी ही। उसने मेत्यों से आसों की जड़ी लग गई। उस म्यक परिवार को ने महारकर शिकारी ने अपने कठोर हिदय को जीव हिंसा से हता सदा के लिए कोमल एम दयाही बना लिया। देव लोक से समस्तेव समाज कि इस गत्ना को देख रहे थे। गत्ना की परिणिती होते ही देवी देवताओं ने पुष व्रिस्टा की ही। तब शिकारी और म्यक परिवार मुक्ष को प्राप्त हुए।